हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, नाग पंचमी भारत के प्रमुख त्योहारों में से एक है। भारत, नेपाल और हिंदू आबादी वाले अन्य देशों में लोग इस त्यौहार पर नागों की पारंपरिक पूजा करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नाग पंचमी के दिन नाग देवताओं को जल चढ़ाकर पूजा पाठ करने से साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। नाग पंचमी श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाई जाती है। इस साल श्रावण मास में यह तिथि मतलब यह त्यौहार मनाया जाएगा। नाग पंचमी का त्यौहार देश भर में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन कई लोग उपवास भी रखते हैं। मान्यता है कि नाग पंचमी के दिन उपवास और व्रत कथा का पाठ करने से व्यक्ति को कई प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि क्यों मनाया जाता है नाग पंचमी का त्यौहार और क्या महत्व है इसका। हिंदू धर्म में सांप को पौराणिक काल से ही देवता के रूप में पूजा जाता रहा है, इसलिए नाग पंचमी के दिन नाग पूजन का अत्यधिक महत्व है। माना जाता है कि नाग पंचमी के दिन नागों की पूजा करने वाले व्यक्ति को सांप के काटने का भय नहीं होता है। इस दिन सांपों को दूध से स्नान, पूजन और दूध पिलाने से पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन घर के द्वार पर नाग चित्र बनाने की भी परंपरा है। मान्यता है कि घर नाग कृपा से सुरक्षित रहता है। पुराण के अनुसार सांप काटने से किसी की मौत हुई हो तो उनको सदमति नहीं मिलती है, ऐसी आत्माओं को मोक्ष नहीं मिलता। ऐसे में नाग पंचमी के दिन नाग देवता की पूजा करने से सांप के डसने का भय नहीं रहता है। साथ ही जिन लोगों की अकाल मृत्यु हुई है उन्हें मुक्ति मिलती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नाग पंचमी पर्व के दिन नाग देवता की पूजा करने से और सांपों को दूध पिलाने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। दरअसल हिंदू धर्म के अनुसार सृष्टि पालनहार भगवान विष्णु भी शेषनाग पर विराजमान है। वहीं नाग देवता भगवान शिव के प्रिय गणों में से एक है। ऐसे में इस दिन भगवान शिव और नाग देवता की उपासना करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। ब्रह्मा पुराण के अनुसार ब्रह्मा जी ने सांपों को नाग पंचमी के दिन पूजे जाने का वरदान दिया था, इसलिए इस दिन नाग नाग की पूजा का विधान है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको नाग पंचमी से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह इसे शेयर करें। कमेंट सेशन में आप नाग पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं लिखना ना भूलें और जो कुछ भी इस त्यौहार के बारे में आप कहना चाहते हैं वो भी आप हमें ज़रूर लिख के बताएं दोस्तों।
और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, ऐसी ही वीडियोस आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पर देखने के लिए मेरे page RK mix entertainment को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।